देश को बेच आया ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ सिर्फ़ इस चीज़ के लिए कि गद्दी मुझे मिल जाए। ए, पंडित ये चुटिया उटिया काटो ये सब नहीं चलेगा आर्मी में है? बिहेव लाइक इंग्लिश जेंटलमैन है ये तुम मुसलमान आदमी तुम है दाढ़ी हटाओ दाढ़ी वाड़ी नहीं होती आर्मी में है? नशे में था कोई विद्रोह विद्रोह नहीं है ब्रिटेन की सरकार का परेशान नहीं हो कोई विद्रोह नहीं हुआ है। नशे में एक सैनिक ने एक दो हत्याएँ कर दी है। जय हिंद आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक बधाई। आज हम ये बात करेंगे कि कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत देश में प्रवेश की। कैसे एक कंपनी जो यहाँ पे मसालों का व्यापार करने आई थी धीमे धीमे पूरे भारत देश पे राज करने लगी। किस तरह से भारतीयों का शोषण किया ईस्ट इंडिया कंपनी ने और कैसे कुछ क्रांतिकारियों ने इस ईस्ट इंडिया कंपनी की जड़ें तक हिला दी। मेरा नाम है Alakh Pandey, चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में यह प्रचलन चल रहा था कि जो यूरोपीय लोग थे, पुर्तगाली, फ्रेंच, डच, अंग्रेज़ी लोग थे, ये समुद्र के रास्ते से इंडियन ओशियन, हिंद महासागर के आसपास के जो द्वीप थे, जो देश थे, यहाँ पे आते थे व्यापार करने। सस्ते दाम पे यहाँ से कच्चा माल उठाते थे, सस्ते मजदूर यहाँ मिल जाते थे, ये माल लेके चले जाते थे यूरोप में और वहाँ पे महँगे दाम में माल बेच के बढ़िया मुनाफा कमाते थे। अच्छा, ये लेने क्या आते थे? सबसे पहले ये मसाला वगैरह लेने आए थे। यूरोपीय लोग को मसाले की क्या ज़रूरत थी? अब यूरोपीय लोग ना मीट के बड़े शौकीन थे और मीट को अगर लंबे समय तक ताजा रखना है तो उसमें मसाले वगैरह डालने पड़ते हैं, दालचीनी, सिनेमन वगैरह डालने पड़ते हैं। तो सबसे पहले तो ये इस तरफ़ आए थे हिंद महासागर की तरफ़ मसालों का व्यापार करने, बाद में ये कॉटन, सिल्क, इंडिगो हर तरह का व्यापार करने लगे। इसी कड़ी में सन 1600 में जन्म हुआ भाई ईस्ट इंडिया कंपनी का ब्रिटेन के अंदर। अब ये ईस्ट इंडिया कंपनी एक प्राइवेट कंपनी है जो व्यापार करने इंडियन ओशन के आसपास आएगी, इसीलिए ईस्ट इंडिया है। ईस्ट इसलिए क्योंकि अगर आप देखो ब्रिटेन से ये ईस्ट दिशा में पड़ रहा है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के एक ऑफिसर थे विलियम हॉकिन साहब। सन 1608 में समुद्र के रास्ते से होते हुए होते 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 ये पहुँचे गुजरात, सूरत के तट पे पहुँचे। जब ये सूरत के तट पे पहुँचे उन्होंने कहा हमें तो देर हो गई है, हिंदुस्तान में तो पुर्तगाली लोग पहले से व्यापार कर रही है, हमसे पहले पहुँच गए हैं। पूरा ये सूरत वाले तट पे पुर्तगाली लोग व्यापार करते थे मसाले वगैरह का। अब इन्होंने कहा हम कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी की यहाँ पे स्थापना करें? तो इन्होंने सोचा कि इस समय हिंदुस्तान का बादशाह कौन है? तो उस टाइम हिंदुस्तान के बादशाह थे मुगल बादशाह जहांगीर। तो उन्होंने कहा जहांगीर से मिलना पड़ेगा। जाके जहांगीर साहब से मिले और बोले जहांगीर साहब हमें आपके साथ व्यापार करना है, आपको खूब सारा पैसा देंगे। तो जहांगीर बोले कहाँ से लाओगे इतना पैसा? कहे अफ्रीका से खूब सोना वोना लूट के लाएँगे, आपको दे देंगे समुद्री रास्ते से। जाने जहांगीर साहब कौन है पता है? ये वो है शहजादे सलीम अनारकली वाले। तो ये तो वही संगीत संगीत में ज्यादा दिलचस्पी थी इनकी, कविता वविता में दिलचस्पी थी। कहे हाँ हाँ पैसा मिलेगा, हाँ हाँ करो करो व्यापार। जहांगीर साहब के कैबिनेट मिनिस्टर ने कहा जापना आप पहले से पुर्तगाली लोग से हाथ मिला चुके हो, आप उनको व्यापार करने की इजाजत दे चुके हो, अब आप कैसे इनके साथ व्यापार करोगे? क्या पुर्तगाली लोग से लड़ाई करोगे? तो जहांगीर शहजादे सलीम ने कहा हाँ हाँ नहीं नहीं नहीं, सूरत वाला तट तो पूरा पुर्तगाली लोग को दिया, व्यापार नहीं करने देंगे। ये बड़े जिद्दी थे।
हॉकिन साहब ये इन्हीं के राज्य में रुक गए, बोले हम यहीं रुकेंगे, व्यापार करने दो हमें, क्या व्यापार व्यापार नहीं कर पाएंगे। धीमे धीमे इनको समझ में आया कि अभी जो दक्षिण छोर है यहां पे हम जाके ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्री लगा सकते हैं। सन 1611 में ईस्ट इंडिया कंपनी की पहली फैक्ट्री लगी, मछलीपट्टनम बोल लो या उसको मसूलीपट्टनम बोल लो, आंध्र प्रदेश में दक्षिण में। फैक्ट्री तो क्या थी, एक गोदाम था, है, मजदूर सस्ते में मिल गए, मसाला वसाला यहाँ पे उठाया, जहाज पे लादा और लेके चले गए कहाँ, ब्रिटेन में, ले जाके महंगे दाम पे बेचा। और क्या मुनाफा हुआ भाई, इतना मुनाफा हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी वालों का दिमाग खराब हो गया। इन्होंने अपनी ब्रिटिश सरकार से बोला, साहब ये सोने की चिड़िया है, यहाँ बहुत पैसा है, आप एक काम करो सेना भेज दो, ये सूरत के आसपास ना थोड़े पुर्तगाली लोग हैं, इनको हरा देते हैं, इनको यहां से हटा देते हैं, इस तट से भी हम ही व्यापार करेंगे। तो ब्रिटेन की सरकार ने अपनी सेना भेज दी, अपनी आर्मी भेज दी। और फिर 1612 में एक जंग हुई, स्वाली की जंग हुई यहाँ पे सूरत के पास में, किसकी किसकी, ब्रिटेन की सेना की और पुर्तगाल की सेना की। इसमें पुर्तगाली सेना हार गई, पुर्तगाली व्यापारी हार गए और पुर्तगाली व्यापार सिमट के रह गए सिर्फ गोवा वाले रीजन में।